नमस्कार, मेरा नाम मैं है जिस हो क्या है मैं करतार पब्लिक फूल से चोथी पक्षा में पती हूँ आज मैं आपके सामने पर्या बरन पे एक कविता परसूत करने जा रही हूँ पेडों को तुम काट रहे हो, प्रदूशन को तुम पाल रहे हो इस जीवन को ये मानब तुम संकट में क्यों डाल रहे हो जो पेड तुम्हें जीवन देते, तुम पुनी का जीवन देते हो जो पेड तुम्हें जीवन देते जाए हैं लेकिन उनके हम ठीक से केर नहीं कर पाए हम पबलो का सहजो जाते हैं अब लोको हम जोटके रुटकर करते हैं कि जाथ प्लान्टेशन होती है इसको अच्छी दूरां से देखबाल करनी है इसको बचाना है और यह हमारा इंसानी फर्ज है कि हमारे आणेबाली निसलों के लिए बहुत जिरूरी है इन्वारिमेंट परेवन अच्छा सोद होना चाहिए तो आज करतार पब्लिक स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से स्कूल की तरफ से यह प्लान्टेशन ड्राइब का एक शोटा सा कदम है तो इसका जो पहला कदम है मैं इसकी सराहना करता हूँ और इतने चोटे-चोटे लेवल पे अगर हर स्कूल हर और अर्गनिजेशन कोई positive step towards the society towards the community उठाएगी तो कहने के हमारा जो समाज यह वस्शक्त होगा तो ज़रूरत है आज की rate में environment को मजबूत करने की उसको बचाने की प्रकृती के साथ शिर्ठाट ना करके पोदों का ज़दा-ज़दा पोदा रोपन करके तो oxygen level को बढ़ाने की जैसे सरा की heat generate हो रही है temperature का लगातार जो star है वो बढ़ रहा है तो उसी के चलते अगर हम पेड पोदों को ध्यान में रखते हुए इनका सनक्षम करते हुए और practically ground पे पोदे लगा कर आज कल आपने देखा होगा कि trend चला हुआ है WhatsApp और Facebook पे वो पेड पेड चलता है सिर्फ ट्री ट्री चलता है plantation drive, plantation drive एक ग्रूप से दूसरे ग्रूप में, दूसरे ग्रूप से तीसरे ग्रूप में but on practically ground zero कोई भी आदमी on practical ground आके plantation drive को रन करके राजी नहीं होता जहां आप समय का अभाव कह सकते हैं जहां इसको मेर लिए एक फॉर्मलिटी कह सकते हैं तो मैं चाहता हूँ कि यह महज एक उपचारकिता ना रह जाए और practically ground पे भी काम हो